हेलो, हमारी इस वीडियो का टॉपिक रहेगा Accounting Equation. इसको हम मॉडर्न अप्रोच ऑफ अकाउंटिंग भी बोल देते हैं कि मॉडर्न अप्रोच ऑफ अकाउंटिंग के अकॉर्डिंगली जो है वो Accounting Equation है, या Accounting Equation क्या चीज़ है। ड्यूअल कंसेप्ट पता ही है आपको, उस वही बेस है इस Accounting Equation के लिए। और इस Accounting Equation में क्या कहा जाता है कि equities are equal to assets, कि dual concept is basis of Accounting Equation की जो डुअल कंसेप्ट है वो इस Accounting Equation का बेस है कि आपको पता है कि जितनी भी डेबिट्स हैं उसके लिए इक्वल क्रेडिट्स होंगे। तो यहाँ पर यह कहता है कि जितनी भी आपकी इक्विटीज़ हैं वो टोटल इक्विटीज़ टोटल एसेट्स के बराबर होती हैं। तो इक्विटीज़, उस इक्विटी को हम जो है वो जनरली तो वैसे इक्विटी का जो जनरल कॉमन मीनिंग लिया जाता है तो वो ऑनर्स इक्विटी से लिया जाता है बेसिकली वैसे, बट इक्विटीज़ को हम दो हिस्सों में क्लासीफाई कर लेते हैं, owners equity and creditors equity की। ऑनर जो मालिकों का पैसा बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में लगा है और क्रेडिटर जो हमने उधार का लिया हुआ है। तो equities, owner equity plus creditor equities equal to assets. Owner equity that is known as, better known as capital, जिसको हम नॉर्मली कॉमन जो है वो कैपिटल के नाम से जानते हैं, और जो हमारी बाहर वाले लोगों की जो देयताएं हैं उसको हम जो है वो लाइबिलिटीज़, दायित्व के नाम से जानते हैं। तो कैपिटल पूंजी प्लस दायित्व that is equal to assets means संपत्ति। तो capital plus liabilities that is equal to asset. तो ये बेसिक हमारी जो है वो Accounting Equation बन जाती है। तो अगर आपसे पूछा जाता है कि Accounting Equation क्या है तो आप क्या कहेंगे, capital plus liabilities are equal to assets. तो इसी के बेसिस पर और इक्वेशंस बन जाती हैं कि capital is equal to liabilities इधर प्लस में, इधर आके माइनस में होगी। तो एसेट्स में से अगर हम लाइबिलिटीज माइनस कर देंगे तो कैपिटल बन जाएगी, एसेट्स में से कैपिटल माइनस कर देंगे तो लाइबिलिटीज आ जाएंगी। तो ये इक्वेशन आपने याद रखनी है, capital plus liabilities that is equal to assets. तो एसेट्स का टोटल जो है वो कैपिटल और लाइबिलिटीज को दोनों को मिला दिया जाए, कैपिटल और लाइबिलिटीज को, तो उसका टोटल हमेशा एसेट्स के बराबर रहेगा। तो यानी कहने का मतलब इस Accounting Equation का क्या वो है, कहने का मतलब कि जितनी भी बिजनेस ट्रांजैक्शन है, हर एक बिजनेस ट्रांजैक्शन, किसी भी बिजनेस ट्रांजैक्शन के होने के बावजूद ऑर्गेनाइजेशन का ये जो Accounting Equation है ये मेंटेन रहेगी हमेशा। Capital plus liabilities will always be equal to assets. कि कभी भी ऐसा नहीं होगा कि ये जो इक्वेशन है ये डिसबैलेंस हो जाए, कि कभी एसेट्स जो है वो ज़्यादा हो जाए कैपिटल प्लस लाइबिलिटीज से या कम हो जाए, ऐसा नहीं होगा। तो जो टोटल एसेट्स हैं they will always be equal to capital plus liabilities. तो इसको समझने के लिए यहाँ पर कुछ transactions हमने ली हैं और उस ट्रांजैक्शन का इफेक्ट आपको दिखाते हैं कि वो जो Accounting Equation है वो सेम रहती है, कि एसेट्स का जो टोटल है वो हमेशा लाइबिलिटीज़ प्लस कैपिटल के बराबर जो है वो रहता है। तो फॉर एग्जांपल कि जैसे कभी भी बिजनेस शुरू होता है तो हमने क्या किया, cash bought brought into the business rupees thirty five thousand की पैंतीस हज़ार रुपये थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ से बिजनेस स्टार्ट किया। अब thirty five rupees five thousand rupees से अगर आपने बिजनेस स्टार्ट किया है तो क्या होगा कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन में कैश आ जाएगा, ठीक है। और कैश क्या है, एसेट है।
उसको हमने एसेट वाले कॉलम में लिख लिया कि पैंतीस हज़ार से अगर बिजनेस स्टार्ट किया तो कैश हमारे पास थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का आ गया। और कैश आया है ब्रॉट इन टू the business, कहने का मतलब कि मालिक ने इन्वेस्ट किया है, तो यहाँ पर brought into the business by the owner, तो ऑनर ने पैंतीस हज़ार रुपये जो है वो इन्वेस्ट किए हैं। तो ऑनर ने इन्वेस्ट किए हैं तो जो ऑनर की इन्वेस्टमेंट है उसको हम बोलते हैं कैपिटल। ऑनर की जो इन्वेस्टमेंट है that is known as capital. तो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की कैपिटल होगी थर्टी फाइव थाउजेंड। तो ये जो ट्रांजेक्शन हुई इसमें दो एस्पेक्ट्स आ गए, एक कैश का, दूसरा कैपिटल का। तो कैश जो है वो एसेट थी तो हमने एसेट के कॉलम में लिख लिया, और ये जो कैपिटल थी इसको कैपिटल के कॉलम में लिख लिया। तो यहाँ पे आप दो साइंस और ऐड कर सकते हैं कि अगर इसको और अच्छे से समझना है तो assets are equal to liabilities, यहाँ पे प्लस का साइन आप इसमें मेंशन कर सकते हैं, यहाँ पे प्लस का साइन लगा लेंगे आप और यहाँ पे इक्वल टू का साइन लगा लेंगे, तो assets are equal to liabilities plus capital, तो समझने में आसानी रहेगी। तो कैश आ गया आपके पास, एसेट पैंतीस हज़ार, लाइबिलिटीज नील, लाइबिलिटी में कोई फर्क नहीं पड़ा, कैपिटल आ गई आपके पास पैंतीस हज़ार रुपये, थर्टी फाइव थाउजेंड की। तो अगर आप, आप टोटल करेंगे liabilities plus capital thirty five thousand and assets also thirty five thousand. वही हमारी Accounting Equation कह रही थी कि एसेट्स जो है वो किसके बराबर रहेंगी, लाइबिलिटीज प्लस कैपिटल, तो ये भी थर्टी फाइव थाउजेंड, ये भी थर्टी फाइव थाउजेंड। सेकेंड हमने ट्रांजेक्शन की purchased furniture for rupees five thousand, पाँच हज़ार रुपये का फर्नीचर आपने परचेज किया। तो जब इस तरह से कोई ट्रांजेक्शन आपके पास दी होती है तो उसमें आ, हम उसको एज्यूम कर लेते हैं कि वो ट्रांजेक्शन कैश में की गई है, क्योंकि यहाँ पे बताया नहीं गया कि हमने किससे खरीदा। तो जब नहीं बताया गया that means कि हमने उसको कैश में खरीदा होगा, हमने पाँच हज़ार का फर्नीचर खरीदा, फर्नीचर खरीदा उसके बदले में कैश दे दिया होगा। तो जब आपने फर्नीचर खरीदा है कैश में तो यानी कि आपको कैश पेमेंट करनी पड़ी होगी, पाँच हज़ार रुपये आपने पे किए होंगे, कैश पे किया होगा, तब आपको पाँच हज़ार का फर्नीचर मिला होगा। तो कैश हमारे पास था थर्टी फाइव थाउजेंड का, थर्टी फाइव थाउजेंड में से फाइव थाउजेंड हमने जो है वो कैश पे कर दिया। तो अब आपके पास कितना बचेगा, thirty five thousand minus five thousand that is equal to thirty thousand. कि पाँच हज़ार रुपये आपने कैश पे कर दिया फर्नीचर खरीदने के लिए, तो आपके पास पैंतीस हज़ार थे, पैंतीस हज़ार में से पाँच हज़ार आपने पे कर दिया, आपके पास बचेंगे तीस हज़ार रुपये। और फर्नीचर कितने का आ गया आपके पास, फर्नीचर भी एसेट है तो उसको भी हम एसेट वाले कॉलम में लिखेंगे। एसेट आपके पास जो है वो फर्नीचर के तौर पर पाँच हज़ार की आ गई, तो कैश तीस हज़ार रह गया, फर्नीचर पाँच हज़ार। इस ट्रांजेक्शन से लाइबिलिटीज़ पे कोई फर्क नहीं पड़ा, कैपिटल पे कोई फर्क नहीं पड़ा। अब टोटल देख लेते हैं, तो thirty plus five thousand thirty five thousand and capital जो है वो टोटल अभी भी थर्टी फाइव थाउजेंड है, तो थर्टी फाइव थाउजेंड प्लस नील यानी कि जीरो, तो थर्टी फाइव थाउजेंड और ये भी जो है वो thirty five thousand. Accounting equation सही है अभी भी। Third transaction, purchase goods for rupees two thousand for cash. यहाँ पे लिख ही दिया कि कैश में हमने परचेज किया, अगर नहीं भी लिखा होता तब भी हम इसको मान लेते कि कैश में परचेज किया गया। तो कैश में परचेज किया गया दो हज़ार रुपये का सामान, दो हज़ार रुपये का सामान गुड्स, जैसे आपको बताया था परचेजेस गुड्स, तो वो स्टॉक के तौर पे आपके पास आता है। तो यहाँ पे हमने उसको गुड्स लिखा है, आप चाहें तो उसको स्टॉक भी लिख सकते हैं। तो गुड्स हमने परचेज किए, तो वो भी हमारी एसेट हो जाती है। स्टॉक जो हमारे पास है वो हमारी एसेट हो जाती है। कैश में परचेज किया है तो दो हज़ार हमने पे किए होंगे। तो अभी हमारे पास कितना पैसा था, तीस हज़ार रुपये थे। तीस हज़ार रुपये में से अगर आपने दो हज़ार रुपये कैश पे कर दिए सामान खरीदने के लिए, आपके पास कितना बचेगा, thirty thousand minus two thousand, twenty eight thousand. तीस हज़ार में से दो हज़ार पे किए, अट्ठाईस हज़ार रुपये आपके पास बच गए। फर्नीचर आपके पास था, उसमें कोई चेंज नहीं हुआ, five thousand as it is लिख दिया। और हमने गुड्स परचेज किए दो हज़ार के, तो दो हज़ार के जो गुड्स परचेज किए वो आपका स्टॉक वो आपके पास एसेट्स के तौर पे आ जाएगा। तो गुड्स जो है वो हमारे पास दो हज़ार रुपये के आ गए। तो इस ट्रांजेक्शन से लाइबिलिटीज पे कोई फर्क नहीं पड़ा, कैपिटल पे कोई फर्क नहीं पड़ा। तो कैपिटल वही same as it is thirty five thousand थी, वो भी हमने थर्टी फाइव थाउजेंड लिख दी। तो thirty five plus nil thirty five thousand हो गया, liabilities plus capital that is equal to thirty five thousand. और cash plus furniture plus goods twenty eight plus five thirty three thousand plus two thousand thirty five thousand, और ये भी थर्टी फाइव थाउजेंड है। Accounting Equation हमारी वो सही आ रही है। Then fourth transaction हमने की, purchased goods on credit of rupees one thousand. अब हमने हजार रुपए का सामान खरीदा है, वो खरीदा है उधार में। ऑन क्रेडिट का मतलब है उधार में खरीदा है, तो उधार में खरीदा तो यानी कि इसकी हमें पेमेंट करनी पड़ेगी। आज नहीं करेंगे, कुछ समय बाद जितने भी टाइम का क्रेडिट होगा आपका, एक महीने का, पंद्रह दिन का, दो महीने का, तो उतने टाइम के बाद आप पेमेंट करेंगे। तो आपकी लाइबिलिटी बन गई कि आपने वो अमाउंट उसको पे करनी है। अभी नहीं की है, कैश नहीं दिया अभी, बट इन फ्यूचर आपको वो पे करना पड़ेगा। और उसके बदले में आपको मतलब खरीदा गया, आपने सामान खरीदा है, गुड्स खरीदे हैं, परचेज गुड्स, ये खरीदे हैं उधार में। तो जब उधार में खरीदे हैं तो कैश पे नहीं किया, तो कैश जितना था उतना का उतना आ गया, सेम कैश की अमाउंट आ जाएगी। फर्नीचर पे इस ट्रांजेक्शन से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हजार रुपए का सामान, two thousand plus one thousand आपका सामान जो है टोटल कुल मिला के तीन हजार का हो गया। दो हजार का पहले था, एक हजार का और खरीद लिया। अब आपने सामान खरीदा उधार में, तो उधार में बताया कि उससे आपकी लाइबिलिटीज बढ़ जाएंगी। किस तरह की लाइबिलिटी? क्रेडिटर्स। जब हम उधार में सामान जिनसे खरीदते हैं वो हमारे क्रेडिटर्स बन जाते हैं। क्या है? जिससे हम उधार में सामान खरीदते हैं वो हमारे लेनदार बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं? लेनदार, यानी कि उन्होंने हमसे पैसा लेना है, इन फ्यूचर वो हमसे पैसा लेंगे। तो अगर अभी हमने नहीं दिया तो इन फ्यूचर देना पड़ेगा। तो वो हमारे लेनदार क्रेडिटर्स लाइबिलिटीज होगी। तो क्रेडिटर्स जो है वो हमारी लाइबिलिटीज का पार्ट है, तो क्रेडिटर्स हो गए वन थाउजेंड के। कैपिटल में कोई चेंज नहीं हुआ, वो थर्टी फाइव थाउजेंड। अब टोटल कर लेते हैं, thirty five plus one thirty six thousand हो गया। और अगर यहाँ पे टोटल करते हैं तो twenty eight plus five thirty three thousand plus three thousand thirty six thousand. तो ये भी थर्टी सिक्स थाउजेंड, ये भी थर्टी सिक्स थाउजेंड। तो अब thirty five plus one thirty six और ये भी थर्टी सिक्स थाउजेंड। तो अभी accounting equation assets are equal to liabilities plus capital, वो मेंटेन्ड है हमारी। Then uh, ये सेम ट्रांजेक्शन जो फोर्थ ट्रांजेक्शन हमने लिखी थी इसी को हमने यहाँ पे सेम एज it is लिख दिया थर्टी सिक्स थर्टी सिक्स। तो इसके बाद एक और ट्रांजेक्शन की हमने फिफ्थ नंबर की, तो ये कह रहा है bought mobile phone for personal use of rupees two thousand. अब क्या है, दो हजार रुपए का मोबाइल फ़ोन परचेज कर लिया, यहाँ पे नहीं लिखा कैश में क्रेडिट में, तो हम मान के चलेंगे कि कैश में परचेज किया गया है दो हज़ार रुपये का मोबाइल फ़ोन, बट किस लिए? पर्सनल यूज के लिए। किसके पर्सनल यूज? अगर पर्सनल यूज लिखा है that is personal use of the owner और his family, कि उसने अपने यूज के लिए, अपने फैमिली यूज के लिए जो है वो डोमेस्टिक यूज के लिए, पर्सनल यूज का मतलब कि ऑनर ने अपने डोमेस्टिक यूज के लिए वो सामान खरीदा, तो दो हज़ार रुपये का उसने मोबाइल फोन खरीद लिया। अब दो हज़ार का मोबाइल फोन खरीदा है तो क्या हुआ कि दो हज़ार आपको कैश में पे करने पड़ेंगे, एक आपका कैश कम हो जाएगा। दूसरी तरफ क्या है कि जो भी आपको आपको क्या बताया था कि पर्सनल यूज के लिए जो सामान निकाला जाता है बिजनेस है, that is known as drawings. क्या बोलते हैं उसको? ड्राइंग्स। तो जो बिजनेस में पैसा उसने मालिक ने इन्वेस्ट किया था उसमें से अगर उसने कुछ निकाल लिया अपने यूज के लिए तो उसकी कैपिटल कम हो जाएगी। क्या होगा कि जो पर्सनल यूज के लिए जो उसने सामान लिया है या कैश वापस लिया है बिजनेस से, तो उसको बोलते हैं हम ड्राइंग्स। क्या बोलते हैं? ड्राइंग्स। और उस ड्राइंग्स की वजह से जो है वो उसने जो पैसा बिजनेस में दिया था, अगर दिया था तो कैपिटल बोली थी, और उसमें से अगर कुछ पैसा निकाल लिया तो वो ड्राइंग्स होगी, तो उसकी वजह से उसकी कैपिटल कम हो जाती है। तो इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा, क्योंकि कैश में खरीदा है तो ट्वेंटी एट थाउजेंड का कैश था, दो हज़ार रुपये उसने जो है वो कैश पे कर दिए, तो twenty eight thousand minus two thousand, twenty six thousand जो है उसके पास कैश अब बच गया। फर्नीचर में कोई चेंज नहीं हुआ, गुड्स में कोई चेंज नहीं हुआ, तो फाइव थाउजेंड थ्री थाउजेंड वो हमने एज it is लिख दिए। क्रेडिटर्स में कोई चेंज नहीं हुआ क्योंकि कैश में हमने खरीद लिया था, क्रेडिटर्स उतने के ही रह गए। अब कैपिटल जो थी थर्टी फाइव थाउजेंड की थी और दो हज़ार रुपये जो है उसकी क्या हुई, पर्सनल यूज के लिए खरीदा तो ड्राइंग्स होगी, और ड्राइंग से जो है वो हमारी कैपिटल कम हो जाती है। तो capital less drawings two thousand rupees कि इसको हम मोबाइल फ़ोन नहीं कहेंगे, इसको हम ड्राइंग्स कहेंगे कि उसने जो है वो बिजनेस से पैसा विड्रॉ कर लिया in the form of mobile phone, दो हज़ार रुपये का मोबाइल फ़ोन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन से अपने पर्सनल यूज़ के लिए ले लिया, तो अब उसकी capital thirty five thousand minus two thousand, अब कैपिटल रहेगी हमारे पास थर्टी थ्री थाउजेंड। तो अब टोटल कर लेते हैं, तो thirty three thousand plus one thousand कितना हो गया, थर्टी फोर थाउजेंड। लाइबिलिटीज और कैपिटल थर्टी फोर थाउजेंड। और अगर हम देखें यहाँ पे एसेट्स का टोटल तो twenty six plus five thirty one and plus three thirty four thousand, तो ये भी थर्टी फोर थाउजेंड, ये भी thirty four thousand. Accounting equation अभी भी सेटिस्फाइड है। Then rent received of rupees three thousand in cash, आपको रेंट मिला है तीन हजार रुपए का कैश में, तो रेंट मिला है, रिसीव किया है, देखना है कि वो हमने मिला है तो हमारी इनकम होगी। अगर यहाँ पे लिखा होता रेंट पेड तो वो हमारा खर्चा हो जाता। तो जब वो रेंट रिसीव किया है तो हमारी इनकम होगी तीन हजार रुपए की, और कैश में मिला है तो कैश हमारा बढ़ जाएगा, कैश मिल गया। दूसरी तरफ क्या है कि रेंट जो है वो इनकम है, और जब भी इनकम वाली बात आएगी Accounting Equation के अगर आपने सॉल्व करना है तो इनकम को यहाँ पर हमने क्या करना है, कैपिटल में ऐड करना है। ध्यान रखना आपने कि अगर इनकम वाली बात है तो इनकम को कैपिटल में ऐड किया जाएगा, अगर एक्सपेंडिचर है, लॉस है, नुकसान है तो उसको कैपिटल में से कम कर दिया जाएगा, क्योंकि जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को जो प्रॉफिट होता है वो प्रॉफिट उसकी कैपिटल में ऐड हो जाता है और इनकेस की बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को कोई लॉस हुआ है तो उसकी कैपिटल में से माइनस कर दिया जाता है। तो इसलिए ये हमारी इनकम है, तो इनकम को हम कैपिटल में ऐड कर देंगे। तो इसके दो अफेक्ट पड़ेंगे, एक तो हमारा कैश बैलेंस बढ़ जाएगा, इनकम है, कैश रिसीव हुआ है हमारे को, दूसरी तरफ प्रॉफिट की फॉर्म में रिसीव हुआ है तो उसका जो इफेक्ट पड़ेगा वो कैपिटल के ऊपर पड़ेगा, कैपिटल इंक्रीज हो जाएगी। तो कैश हमारे पास पहले था ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड का, थ्री थाउजेंड का और कैश मिल गया, तो टोटल हमारे पास twenty six plus three twenty nine thousand हो गए। फर्नीचर में कोई चेंज नहीं हुआ, फाइव थाउजेंड रह गया। गुड्स जो है वो आपके थ्री थाउजेंड जो है उसमें भी कोई चेंज नहीं हुआ। क्रेडिटर्स में कोई चेंज नहीं हुआ, एज it is छोड़ नहीं देना आपने किसी भी चीज़ को। जो जो पिछली Equation थी सेम Equation से जो है अगर जिसमें कोई भी चेंज नहीं हुआ है उसको एज it is हम लिख लेंगे, जिसमें चेंज हुआ है उसमें चेंज कर देंगे। तो एक चेंज यहाँ पे हुआ था, दूसरा चेंज कहाँ पे होना है, कैपिटल जो है वो बढ़ जाएगी। तो कैपिटल हमारे पास थी थर्टी थ्री थाउजेंड की बची हुई, थर्टी थ्री थाउजेंड में थ्री थाउजेंड जो है वो जो रेंट रिसीव से इनकम आई है वो इनकम उसमें ऐड कर दी। अब कैपिटल जो है वो थर्टी सिक्स थाउजेंड की होगी। ये thirty six thousand plus one thousand, thirty seven thousand, liabilities plus capital thirty seven, और जो आपके पास एसेट्स हैं twenty nine plus five thirty four plus three thirty seven thousand, तो ये थर्टी सेवन थाउजेंड और ये भी thirty seven thousand, accounting equation आपकी सेटिस्फाई होगी। तो इस तरह से जो है वो जो भी transactions हैं उसमें आपको देखना है कि उसका कहाँ कहाँ इफेक्ट पड़ेगा। एटलीस्ट दो अकाउंट्स उससे अफेक्ट होंगे, तो वो अकाउंट्स कहाँ जो भी अफेक्ट उनका पड़ रहा है उसको आपने एसेट्स कम ज़्यादा हो रही हैं एसेट्स वाले कॉलम में लिख लें, नई एसेट आ रही है नए नाम से लिख लें, और अगर पुरानी में कोई चेंज हुआ है तो उसमें हुई उसकी अमाउंट ऐड कर दें। लाइबिलिटीज़ हैं इंक्रीज हो रही हैं, डिक्रीज हो रही हैं, यहाँ पे इंक्रीज और डिक्रीज, इंक्रीज में ऐड कर दें, डिक्रीज में माइनस कर दें। कैपिटल में भी अगर कैपिटल कम हो रही है तो कैपिटल माइनस कर देंगे। तो कैपिटल कब माइनस करनी है, नॉर्मली हम उसको माइनस करेंगे जब ड्राइंग्स की बात आ रही है, चाहे वो कैश की है, गुड्स की है या किसी और सामान की है, तो ड्राइंग्स में कैपिटल को कम किया जाएगा। या लॉसेज हैं, नुकसान है, एक्सपेंसेस हैं, तब कैपिटल को कम करेंगे। और इन केस की प्रॉफिट्स हैं, गेन्स हैं या फर्दर कैपिटल इन्वेस्ट की है तो हमारी जो है वो कैपिटल बढ़ जाएगी। ऑनर ने अगर और फर्दर कैपिटल इन्वेस्ट किया है, हो सकता है कि बाद में अभी उसने पचास हज़ार इन्वेस्ट किए हैं और उसे लग रहा है कि दस हज़ार की बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में और ज़रूरत है, तो उसने अपनी दस हज़ार की कैपिटल और इन्वेस्ट कर दी, तो अभी कैपिटल इंक्रीज हो जाएगी, तो फिर उसको हम ऐड कर देंगे। तो जो भी उसका प्रीवियस बैलेंस है प्रीवियस ट्रांजैक्शन का, उसमें उसमें ऐड और लेस जो भी बनता है उसको कर देंगे। प्रॉफिट होगा तो कैपिटल में ऐड करना है। कंफ्यूजन हो जाती है कि प्रॉफिट के बारे में तो यहाँ दिया ही नहीं गया, बताया नहीं, ये एसेट में भी नहीं आ रहा, लाइबिलिटी में भी नहीं आ रहा, कैपिटल में भी नहीं आ रहा, प्रॉफिट और लॉस का क्या करें, इनकम एक्सपेंस का क्या करें। तो आपने ध्यान रखना है कि एसेट्स का तो पता चल जाता है कि एसेट्स हैं कम हो रही ज़्यादा हो रही है, यहाँ पे कर सकते हैं। लाइबिलिटीज़ का पता चल जाता है, कैपिटल से रिलेटेड कैपिटल और ड्राइंग भी क्लियर हो जाती है। बट डाउट थोड़ा सा रहता है हमें इनकम्स और एक्सपेंसेस के बारे में। तो इनकम से क्या है कि जो इनकम्स हैं या प्रॉफिट्स हैं उसको हम कैपिटल में ऐड करते हैं। तो यहाँ पर क्या करना है कि जो भी उसकी इनकम्स हैं, प्रॉफिट्स हैं, वो कैपिटल में ऐड कर देनी है आपने, और अगर वो लॉस हो या कोई नुकसान वाली बात है, कोई एक्सपेंस है, तो उससे कैपिटल कम हो जाती है। और फिर आप देख सकते हैं कि liabilities plus capital will always be equal to assets. तो ये था आपका Accounting Equation का capital plus liabilities are always equal to assets. ये हमारी मॉडर्न अप्रोच कह लो, उसको Accounting Equation कह लो। तो इसके अकॉर्डिंगली जब हमने रिकॉर्ड्स मेंटेन करने हैं तो जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया थे क्लासिफिकेशन अकाउंट्स की, जिसमें assets, liabilities, capital, income and gains और एक्सपेंडिचर, उसके बेसिस पर इंक्रीज और डिक्रीज के हिसाब से जो है हम उनके डेबिट और क्रेडिट को भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं और सही अकाउंट को डेबिट और क्रेडिट किया जा सकता है। तो ये था आपके पास आज की वीडियो में Accounting Equations के बारे में। Okay, thank you.